Exercise 2.2 question number third. Question number first और सेकंड मैं पिछले वीडियो में सॉल्व करा चुका हूँ। Question नंबर थर्ड है, verify whether the following are zeros of the polynomials indicated against them. यानी इस Question में आपको वेरीफाई करना है, verify whether the following are zeros of the polynomials. ये वेरीफाई करना है कि माइनस वन अपॉन थ्री जो पॉलिनोमियल्स ये दिया है, क्या इसका ये ज़ीरो है, इसमें ये वेरीफाई करके लाना है। तो देखिए सबसे पहले सॉल्व लिखेंगे, P x equal to three x plus one at x equal to minus one upon three. Minus one upon three पर ये देखेंगे कि ये जो है इसका ज़ीरो है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए x के स्थान पर minus one upon three put कर दीजिए, is equal to three into या x लिखा है यहाँ पर भी minus one upon three plus one, three से थ्री कैंसिल, तो इधर आपका बचा minus one plus one, minus one plus one cancel हो गया, ये आपका जीरो आंसर आ गया। तो यहाँ लिख देंगे p minus one upon three is equal to zero, यानी x equal to minus one upon three put करने से इस पॉलिनोमियल्स की वैल्यू ज़ीरो हो जाती है। इसका मतलब minus one upon three is a zero of P x, यानी माइनस वन अपॉन थ्री इस पी एक्स का यानी पॉलिनोमियल्स का ज़ीरो है। तो यहाँ लिखेंगे minus one upon three is a zero of P x. यदि ज़ीरो नहीं आता है तो लिखेंगे कि not zero of P x. तो देखिए वैसे तो Question में सभी ज़ीरो ही आएंगे क्योंकि वेरीफाई करके यही लाना है। तो आप सेकंड वाला पार्ट देखिए, सेकंड वाले पार्ट में P x equal to five x minus four, आगे एक्स इक्वल टू आपको दिया फोर अपॉन फाइव। तो इधर यहाँ एक्स लिखा है वहाँ पर फोर अपॉन फाइव पुट कर देंगे, फाइव इंटू एक्स के स्थान पर four upon five minus four, five से फाइव कैंसिल हो गया तो इधर आपका four minus four is equal to zero, यानी पी फोर अपॉन फाइव की वैल्यू ज़ीरो हो गई। इसका मतलब four upon five is a zero of P x. ये आपका आंसर हो गया और ये इसका आंसर हो गया फर्स्ट पार्ट का। अब इसके बाद देखिए Question नंबर थर्ड, थर्ड में पॉलिनोमियल्स आपको दिया है P x is equal to x square minus one और आपको वेरीफाई करना है x equal to one and minus one. X equal to one and minus one को लेकर के इसको वेरीफाई करना है। तो सबसे पहले एक्स इक्वल टू वन से इसको वेरीफाई करते हैं। इक्वेशन में यहाँ पर एक्स लिखा है, वहाँ पर पहले वन पुट कर दीजिए, P one is equal to one square minus one. तो देखिए वन का स्क्वायर वन होता है और वन में से वन माइनस करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा। जब आपका ये ज़ीरो आ गया तो इसका मतलब one is a zero of P x, यानी वन इस पॉलिनोमियल्स का ज़ीरो है। तो यहाँ लिख देंगे one is a zero of P x. अब स्टूडेंट माइनस वन पुट कर दीजिए यहाँ पर एक्स के स्थान पर, P minus one is equal to minus one square minus one. तो माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन होता है, minus one plus minus cancel हो गया तो जीरो आ गया। तो इसका मतलब माइनस वन ये भी जिसका पी एक्स का ज़ीरो है, तो minus one is a zero of P x. तो इस प्रकार से मैंने आपको Question नंबर थर्ड करा दिया। Question नंबर फोर्थ देखिए, P x फोर्थ पार्ट इसका P x equal to x plus one and x minus two, x equal to minus one and x equal to two. अब आपको माइनस वन और टू पर वेरीफाई करना है कि या इसका जीरो है या नहीं। तो देखिए माइनस वन रख दीजिए, x plus one minus one plus one, और यहाँ एक्स के स्थान पर माइनस वन माइनस टू। तो देखिए minus one plus one cancel हो गया, तो यहाँ से आपका जीरो आ गया। और स्टूडेंट आपको मालूम होना चाहिए जीरो का मल्टीप्लाई किसी नंबर में करते हैं तो जीरो ही आता है, यानी इस जीरो का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर जीरो आ जाएगा। तो इसका मतलब minus one is a zero of P x, यहाँ लिख दो minus one is a zero of P x. अब यहाँ x equal to two put कर दीजिए, यहाँ P two x plus one यानी two plus one, x minus two यानी टू माइनस टू। तो देखिए टू में से टू माइनस करेंगे तो जीरो आ जाएगा, टू में से टू माइनस किया जीरो, जीरो का मल्टीप्लाई इधर इस वाले ब्रैकेट में करेंगे तो आपका आंसर जीरो ही आएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि x equal to two is a zero of P x, यानी ये भी इसका जीरो है। Two is a zero of P x. तो स्टूडेंट इसमें Question नंबर मैंने थर्ड के फोर्थ पार्ट आपको सॉल्व करा दिए। नेक्स्ट इसके जो पार्ट दिए हैं बिल्कुल सेम इसी प्रकार से करना है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। अब मैं इसके बाद Question नंबर फोर सॉल्व करा रहा हूँ। देखिए Question number four, Question number four, find the zero, find the zero of the polynomial in each of the following cases. P x equal to x plus five, find the zero of the polynomial. ये Polynomial आपको दिया है, इसमें आपको जीरो फाइंड करके लाना है। तो देखिए जीरो फाइंड करने के लिए स्टूडेंट क्या करते हैं, we have to solve P x equal to zero, यानी इसकी जीरो फाइंड करना है तो P x equal to P x की वैल्यू किसके इक्वल होना चाहिए, जीरो के, यानी x plus five is equal to zero, यहाँ से ट्रांसफर करेंगे तो x equal to minus five, यानी इसी इक्वेशन का जीरो आपका माइनस फाइव। तो क्या लिखेंगे, minus five is a zero of the polynomial x plus five, यानी माइनस फाइव किसका जीरो है, minus five is a zero of the polynomial x plus five. जो पॉलिनोमियल्स आपको एक्स प्लस फाइव दिया है इसका जीरो माइनस फाइव आया है, यही आपका आंसर है। अब आगे देखिए इसका सेकंड पार्ट, सेकंड में आपको दिया है P x equal to x minus five. तो यहाँ देखिए एक्स माइनस फाइव दिया है तो इसको सॉल्व करेंगे, वही मेथड है कि एक्स माइनस फाइव यानी P x equal to zero, पहले इसको जीरो के इक्वल शो करेंगे तो x minus five equal to zero transfer करेंगे तो ये आपका एक्स इक्वल टू फाइव हो जाएगा। तो फाइव क्या है, फाइव इस Polynomial का जीरो है, तो five is a zero of the polynomial x minus five. यहाँ लिख दो five is a zero of the polynomial x minus five, यानी पॉलिनोमियल्स जो आपको एक्स माइनस फाइव दिया है इसका ज़ीरो फाइव आया है और यही आपका आंसर है। अब इसके बाद स्टूडेंट मैं आपको थर्ड वाला पार्ट करा रहा हूँ। थर्ड, थर्ड में आपको पी एक्स इक्वल टू दिया है p x equal to two x plus five. तो सबसे पहले we have to solve, we have to solve यानी p x equal to zero, यानी पी एक्स को ज़ीरो के इक्वल पहले करना होगा। अब इसके बाद देखिए two x plus five is equal to zero. जब ये इक्वेशन ज़ीरो के इक्वल नहीं होगा तो स्टूडेंट यहाँ से अननोन वेरिएबल की वैल्यू फाइंड नहीं कर सकते। पहले इसको ज़ीरो के इक्वल तो शो करना ही होगा। तो let p x equal to zero. जब p x equal to zero है तो two x plus five is equal to zero. अब यहाँ से ट्रांसफर कर दीजिए टू एक्स, ये प्लस का फाइव है, जब इसको इक्वल के इधर करेंगे तो माइनस का फाइव हो जाएगा। Two x equal to minus five implies x equal to minus five upon two. X equal to minus five upon two, इसका मतलब minus five upon two is a zero of this polynomials. क्या लिखेंगे, minus five upon two is a zero of the polynomial two x plus five, यानी माइनस फाइव अपॉन टू जो पॉलिनोमियल्स आपको टू एक्स प्लस फाइव दिया है इसका ये ज़ीरो है। अब स्टूडेंट इसके बाद फोर्थ Question है, फोर्थ पार्ट है इसका, p x is equal to three x minus two. तो we have to solve P x equal to zero. तो देखिए यहाँ पर P x equal to zero means three x minus two is equal to zero. अब यहाँ से ट्रांसफर करेंगे तो three x equal to two हो जाएगा, implies x equal to two upon three, यानी x equal to two upon three आया है। इसका मतलब two upon three is a zero of this polynomials, यानी टू अपॉन थ्री जो Polynomial आपको थ्री एक्स माइनस टू दिया है इसका ज़ीरो है। तो यहाँ इसका लिख देंगे two upon three is a zero of the polynomial three x minus two. जो three x minus two polynomial दिया है इस पॉलिनोमियल्स का ये zero three two by three है। तो ये आपका आंसर Question नंबर फोर्थ का हो गया। अब इसके बाद स्टूडेंट इसके सभी Question सेम इसी प्रकार से आपको सॉल्व करने हैं, उसमें कोई अंतर नहीं है, बिल्कुल सिर्फ इसी प्रकार से होंगे। एक फिफ्थ वाला Question और देखिए, फिफ्थ वाला पार्ट देखिए, पी एक्स इक्वल टू, ये लास्ट में पार्ट करा रहा हूँ उसको थ्री एक्स। तो we have to solve P x equal to zero. P x equal to zero means three x equal to zero, three x equal to zero then x equal to zero upon three, और थ्री का डिवाइड जब जीरो में करते हैं तो आपका आंसर जीरो ही आएगा। तो इसका मतलब जीरो क्या है, zero is, zero is a zero of the polynomials, ये जीरो इस पॉलिनोमियल्स का जीरो है। तो यहाँ पर लिखेंगे zero is a zero of the polynomial, polynomials three x.
जो आपको थ्री एक्स Polynomial दिया है इसका जीरो जीरो ही है, जिसको शून्य कहते हैं स्टूडेंट। तो इस प्रकार से मैंने Question नंबर फोर्थ के फिफ्थ पार्ट आपको सॉल्व करा दिए। इसमें एक Question आपका सिक्स मैं छोड़ रहा हूँ आपके लिए, आप सॉल्व कर सकते हैं। तो स्टूडेंट आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब एवं लाइक ज़रूर करें, और यदि आपको प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन मेरे वीडियो की मिलती रहेगी, आप बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। तो थैंक यू, जय हिंद, थैंक यू।